हेलो एवरीवन, एपिसोड की स्टार्टिंग में सोली को पता चल गया था कि वो किसी का झूठ नहीं सुन पा रही है, इसलिए वो इस बात से काफ़ी परेशान हो जाती है। और दूसरी तरफ हमें दोहा को दिखाते हैं जो कि म्यूजिक बना रहा था और वो योंगजे के बारे में भी सोच रहा था। तभी उसके घर का डोर नॉक होता है, बाहर सोली आई थी। दोहा उससे फिर से my dear सोली बोलने लगता है। तो सोली बोलती है कि ये सब बंद करो, मुझे तुम्हें कुछ बताना है कि मैं लोगों का झूठ नहीं सुन पा रही, और वो काफी ज्यादा सैड थी। तो दोहा उसे अपने घर में ले आता है और फिर सोली उसको सब कुछ बता देती है जो भी उसके और क्लाइंट के बीच हुआ कि वो उस लड़की का झूठ नहीं पकड़ पा रही थी। तो दोहा बोलता है कि डॉक्टर ने तो नहीं बताया था कि तुम किसी का झूठ नहीं सुन पाओगी। तो सोली बोलती है इस बात को डॉक्टर नहीं समझ पाएंगे, इसे सिर्फ मैं ही समझ सकती हूँ। तो दोहा उसे बोलता है कि तुम सैड मत हो, इसे तुम पॉजिटिव वे में भी ले सकती हो। तुम्हें झूठ सुनने से कभी कभी परेशानी होती थी तो ये तो अच्छी बात है, तुम न्यू फ्रेंड्स बना सकती हो। तो सोली बोलती है कि मुझे अभी इन सब की आदत नहीं है। और फिर दोहा से बोलने लगती है कि चलो मुझसे झूठ बोलो, और उसे बोलती है कि बोलो कि मैं अगली हूँ, बट दोहा मना करता है कि नहीं मैं नहीं बोलूंगा। तो सोली उसे जिद करने लगती है। तो लास्ट में दोहा उसे बोल देता है कि तुम अगली हो। तो ये सुनकर सोली मुंह बनाने लगती है। तो दोहा बोलता है कि अरे मैं तो मजाक कर रहा हूँ, तुमने ही तो मुझसे कहा था। तो सोली बोलती है कि हाँ मुझे पता है। और फिर दूसरे दिन सोली जीवन और कैसेंड्रा के पास बैठी थी और उन दोनों से बोलती है कि अब वीआईपी क्लाइंट का केस लेना बंद कर दो। तो दोनों पूछते हैं कि क्यों, क्या हुआ। तो सोली उन्हें बताती है तो सोली उन्हें बताती है कि मेरे मेरे कान में एक मशीन लगी थी जिसकी वजह से मैं लोगों का झूठ सुन पाती थी और ब्लास्ट की वजह से वो मशीन खराब हो गई है। तो कैसेंड्रा बोलती है कि तुम्हें झूठ बोलने की जरूरत नहीं है, मुझे सब कुछ पता है, मुझे पता है कि तुम जन्म से ही सबके झूठ सुन सकती हो, बट तुम कोई समन नहीं हो, ना तो तुम पार्ट करती हो और ना ही तुम्हें कोई स्पिरिट दिखती है, इसलिए हमसे झूठ मत बोलो। तो जीवन बोलता है क्या मैं ही हूँ जिसे ये सब नहीं पता। तो कैसेंड्रा और सोली हंसने लगते हैं। सोली बोलती है कि ये काम अब मैं बंद कर रही हूँ। तो कैसेंड्रा बोलती है कि हम लोग टैरोट कैफे तो चला सकते हैं क्योंकि मुझे टैरोट रीडिंग आती है। तो सोली इसके लिए एग्री हो जाती है। सोली जीवन से बोलती है कि अगर तुम चाहो तो तुम जॉब छोड़ सकते हो, बट जीवन बोलता है कि हम लोग लॉयल एम्प्लॉय हैं इसलिए हम लोग ये जॉब नहीं छोड़ेंगे। तो ये सुनकर सोली काफी खुश हो जाती है और उनको लंच ऑफर करती है। और दूसरी तरफ हमें सोली के फादर को दिखाते हैं जिनका इंटरव्यू होने वाला था। वो उन लोगों से बोलते हैं कि प्लीज मेरा फेस हाइड कर देना क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरी वजह से मेरी फैमिली को प्रॉब्लम हो। तो वो लोग एग्री हो जाते हैं। और फिर हमें सोयन को दिखाते हैं जो कि किसी की कंपनी के सीईओ के साथ बैठी थी। वो लोग मीटिंग कर रहे थे। वो सीईओ सोयन से बोलता है कि मुझे तुम्हारी कंपनी के बारे में पता चला, मुझे तुम्हारे लिए काफी बुरा लग रहा है, तो क्या तुम मेरी कंपनी ज्वाइन कर सकती हो। तो सोयन बोलती है कि ठीक है मैं इस बारे में सोचूंगी। और उनसे बोलती है कि आप किसी कंपोजर को ढूंढ रहे हैं क्योंकि मैं किम दोहा के काफी क्लोज हूँ। तो सीईओ बोलता है क्या तुम मेरी मीटिंग दोहा के साथ फिक्स करा सकती हो।
तो सोयन बोलती है कि ठीक है, मैं उससे बात करूंगी। और फिर हमें दोहा को दिखाते हैं जो कि योंगजे से बात कर रहा था। वो उसके भाई के बारे में पूछ रहा था तो बताता है कि हाँ मेरा भाई ठीक है और योंगजे उस दिन के लिए माफी मांगने लगता है। तो दोहा बोलता है कि कोई बात नहीं। और फिर हमें सोली की मॉम को दिखाते हैं जो कि उसी आदमी के साथ बैठी थी। वो आदमी उन्हें काफी सारे घरों की फोटो दिखा रहा था। फोटोज देखकर सोली की मॉम को काफी अच्छी लगती हैं। तभी वो सोली के फादर का इंटरव्यू देख लेती हैं। सोली के फादर का चेहरा ब्लर कर दिया गया था, बट सोली की मॉम उसे पहचान लेती हैं। और फिर हमें दोहा को दिखाते हैं जिसके पास सोयन का कॉल आया था और वो उससे मिलने के लिए बुलाती है। और फिर इसके बाद सोयन सोली के टैरोट कैफे में आ जाती है। सोली सोयन को देखकर खुश नहीं होती है, बट जीवन तो उसको देखकर काफी ज्यादा खुश होता है। सोली उससे पूछती है कि तुम यहाँ क्यों आई हो? तो सोयन बोलती है कि तुम्हें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, मैं मूव ऑन कर चुकी हूँ। तभी वहाँ पर दोहा आ जाता है और वो सोली से बोलता है कि मुझे और सोयन को कुछ बात करनी है और वो दोनों साइड में बैठ जाते हैं। सोयन दोहा को बताती है कि एक कंपनी के सीईओ ने मुझे ऑफर दिया है कि मैं उनके साथ काम करूं, क्या तुम उनके साथ काम करना चाहोगे? बट ये सुनकर दोहा मना कर देता है कि नहीं, मैं अपना स्टार्टअप स्टार्ट करने वाला हूँ और मैं इस काम के लिए लोगों को भी ढूंढ रहा हूँ। तो सोयन बोलती है कि अच्छी बात है। और फिर इसके बाद सोयन वहाँ से जा रही थी। बाहर उसको कई लोग देख रहे थे तो अपना फेस हाइड करने लगती है। तभी पीछे से चीवन अम्ब्रेला लेकर आ गया और उसको छुपा लेता है। तो सोयन बोलती है कि तुम कौन हो? तो चीवन बोलता है कि मैं सोयन का बॉडी गार्ड हूँ। तो सोयन बोलती है कि इस बॉडी गार्ड का कुछ नाम तो होगा ही। तो चीवन फिर अपना नाम बताता है कि मैं बेकची हुन हूँ। तो फिर सोयन उससे बोलती है क्या तुम सच में मेरे बॉडी गार्ड बनना चाहते हो? बट फिर उसके बाद तुम्हें यहाँ से जॉब छोड़नी पड़ेगी। तो चीवन कुछ भी नहीं बोलता है। सोयन उसका नंबर ले लेती है। और फिर अंदर हमें दोहा को दिखाते हैं जो कि कैसेंड्रा और सोली के साथ बैठा था। कैसेंड्रा उसका टैरोट कार्ड रीड कर रही थी। कैसेंड्रा दोहा को इशारा करती है कि ये वाला कार्ड चूज करो। दोहा वही चूज करता है। तो कैसेंड्रा उसे पढ़कर बताती है आज तुम्हें अपने पार्टनर के साथ घूमने जाना चाहिए, इससे तुम दोनों का प्यार बढ़ेगा। तो सोली मना करती है कि नहीं, मुझे नहीं जाना है, मुझे आज काफी काम है। तो कैसेंड्रा बोलती है कि कोई भी क्लाइंट नहीं आएगा, इसलिए तुम फ्री हो। तो फिर सोली हाँ बोल देती है और दोहा उसे वहाँ से लेकर जाता है। दोहा और सोली के जाने के बाद जीवन कैसेंड्रा के पास आता है और उससे बोलता है कि मुझे लग रहा है कि मेरा यहाँ पर कोई काम नहीं है। तो कैसेंड्रा बोलती है क्या तुम काम छोड़ना चाहते हो? वो दोनों मूवी देखने आए थे जो कि काफी कमेटी थी। सोली उसे देखकर काफी ज्यादा हंस रही थी और दोहा भी काफी खुश था। सोली दोहा से बोलती है कि मैं काफी दिनों बाद हंसी हूँ। तो दोहा बोलता है कि मुझे तो खुद ही नहीं पता कि मैं कितने दिन बाद हंसा हूँ। उसके बाद फिर हमें उन दोनों को कार में दिखाते हैं। सोली डिनर करने के लिए लोकेशन ढूंढ रही थी, बट दोहा मना कर देता है कि नहीं मुझे काम है, इसलिए हम लोग घर चलते हैं। सोली का मन घर जाने का नहीं था, बट वो एग्री हो जाती है। इसके बाद सोली और दोहा अपने घर पहुंच गए थे। दोहा जैसे ही अपना गेट बंद करता है, उसके बाद वो खाना बनाना स्टार्ट कर देता है।
वो खाना बनाने के लिए काफी सारी वीडियोस देख रहा था और उनसे सीख कर काफी सारी डिशेस बनाता है, क्योंकि वो सोली को सरप्राइज देना चाहता है। और दूसरी तरफ हमें सोली को दिखाते हैं जिसको काफी ज्यादा भूख लग रही थी और वो दोहा पर भी गुस्सा करती है। तभी उसको बालकनी के पास से काफी अच्छी डिशेस की खुशबू आती है, तो ये सुनकर उसको और भी ज्यादा भूख लगने लगती है। तभी दोहा उसको मैसेज करके बुलाता है। सोली जैसे ही वहाँ पर जाती है, दोहा ने उसके लिए सरप्राइज रखा था। सोली ये देखकर सरप्राइज हो जाती है और उससे बोलती है, क्या तुमने इसलिए मुझसे झूठ बोला? तो दोहा बोलता है, क्या तुम नाराज हो? तो सोली बोलती है कि नहीं, मैं नहीं नाराज हूँ, और वो काफी ज्यादा खुश हो जाती है। फिर वो दोनों खाना खाने लगते हैं। दोहा सोली को काफी सारी डिशेस दे रहा था और सोली उन्हें टेस्ट करके बताती है कि ये डिशेस तो काफी अच्छी बनी है और वो दोहा को अप्रिसिएट करती है। दोहा भी काफी खुश था। खाना खाने के बाद वो दोनों मूवी देख रहे थे। सोली दोहा से बोलती है कि मुझे लगता है कि अब मैं खुश हूँ कि मैं लोगों का झूठ नहीं सुन पा रही हूँ और शायद मैं धीरे धीरे ऐसे ही रहना सीख जाऊँ। तो दोहा उसे देखकर स्माइल करने लगता है और फिर वो दोनों एक दूसरे को किस करने लगते हैं। और यहीं पर ये एपिसोड एंड होता है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियोस को लाइक करें। Thanks for watching.